नमस्कार, मैं हूँ लोकेंद्र भास्कर। एक बार फिर स्वागत है आपका लोकेंद्र इंडस्ट्री में। और आपको जो ये डेमो दिखा रहा हूँ मैं, ये है manual machine, sleeper manual machine का ये डेमो है। ये देखिए आप नीचे डाई रखी है और दोनों डाई या सिंगल डाई पे आप इसको बड़ी आसानी से इसको कट काट सकते हैं। ये देखिए सिंगल प्रेस पे दोनों स्लीपर को एक साथ काट दिया। तो ये वो machine होती है जो हम लोग सबसे शानदार क्वालिटी के हैवी वेट की machine बनाते हैं। ये इलेक्ट्रिक फ्री machine है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी का कोई यूज़ नहीं होता है। आप अपने घर पे ही, अपने घर से ही इसको एक छोटी सी जगह पंद्रह बाई पंद्रह की आपके पास जगह है तो इसको सेटअप करके आप पूरा अपना काम कर सकते हैं और एक नए उद्योग की शुरुआत कर सकते हैं आप। कुछ ऐसे इस तरीके की भी मशीनें होती हैं, इसमें कई तरीके के मॉडल्स आते हैं, सबके रेट्स अलग होते हैं और उनके रेट इनकी क्वालिटी पर और इनके वेट पर डिपेंड होते हैं। तो ये मशीनें अपनी फुल सेटअप के साथ आती हैं। पूरी टोटल छः मशीनों का पूरा एक सेटअप होता है, जो कि अभी आगे मैं आपको दिखाऊंगा। ये होता है एक कॉम्बो पैक जिसमें ग्राइंडर प्लस में ड्रिलर। तो इस तरीके से इसमें छेद किए जाते हैं। चूँकि जब हम लोग कटिंग करते हैं तो डाई में ऑलरेडी तीन पिन होती हैं, तो पहले से ही इसमें छेद हो जाते हैं, लेकिन उन्हीं छेद को हमको फिर से चौड़ा करना होता है नीचे से इस तरीके का, ताकि जो हमारी स्ट्रैप है, बद्दी है, वो इस तरीके से नीचे की जो घुंडी है वो फंस जाए अच्छे से। तो इस तरीके से इसमें ड्रिलिंग प्रोसेस होती है। ड्रिलिंग करने के बाद इसमें फिर ग्राइंडिंग किया जाता है। कटिंग करने के बाद जो रेसे रह जाते हैं तो इसको फिनिश टच देने के लिए इस तरीके से इसका ग्राइंडिंग प्रोसेस होता है, इसका घिसाई किया जाता है। ये आ, machine बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इसके मॉडल चेंज ज़रूर होते रहते हैं। कभी ये टेबल वाला एक आ, टूल बन के आ जाता है, आ, कभी ये इस तरीके के ग्राइंडर आ जाते हैं, बट काम सबका सेम होता है और क्वालिटी सबकी सेम होती है। देखिए इस तरीके से इसका घिसाई किया जाता है। इसके बाद हमारी स्ट्रैपिंग का प्रोसेस होता है। स्ट्रैपिंग के लिए इसको टूल पिन स्ट्रैपिंग बोलते हैं। इसको टेबल पे कस के हम लोग इसकी मैनुअली हाथ से ही इसकी स्ट्रैपिंग करते हैं। तो ये ये आप ले सकते हैं। इसके अलावा देखिए ये एक रेडी हो गई हमारी, इसमें स्ट्रैपिंग हो गई। दूसरी हमारी जो होती है एक टेबल machine होती है सेमी ऑटोमेटिक। ये इस तरीके की टेबल machine होती है जो आप बड़ी तेज़ी से इस पे काम कर सकते हैं। आपको ज़्यादा प्रोडक्शन करना है, ज़्यादा माल बना के रेडी करना है तो ये आपके पास भी ऑप्शन होता है। तो।